छत्तीसगढ़ यूनिवर्सिटी न्यूज़ में स्वागत है दोस्तों फिर से एक नए न्यूज़ अपडेट के साथ। दोस्तों, बस्तर विश्वविद्यालय की तरफ से परीक्षा फॉर्म 2023 भरने का नोटिफिकेशन जारी हो गया है, जो कि प्राइवेट वालों के लिए, रेगुलर वालों के लिए, भूतपूर्व यानी कि एक्स स्टूडेंट के लिए और पूरक यानी कि सप्लीमेंट्री वाले स्टूडेंट के लिए जारी हो गया है। BA, BCom, BSc, MA, MCom, MSc वाले किस तरीके से अपना परीक्षा फॉर्म भर सकते हैं बस्तर विश्वविद्यालय के पोर्टल से, सारा डिटेल जानेंगे आज के इस वीडियो में दोस्तों। तो वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहें और वीडियो पर नए हैं तो चैनल को subscribe ज़रूर कर लेना। तो सबसे पहले दोस्तों आपको कोई भी जो है ब्राउज़र ओपन कर लेना है। गूगल में सिंपली आपको टाइप करना है बस्तर यूनिवर्सिटी या फिर बस्तर विश्वविद्यालय। ये आपको दोस्तों अपने गूगल में सर्च कर लेना है। सर्च करते ही जो पहला वाला लिंक होगा दोस्तों वो बस्तर यूनिवर्सिटी का ऑफिशियली वेबसाइट है, जिसमें आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही दोस्तों आप बस्तर यूनिवर्सिटी की ऑफिशियली वेबसाइट में पहुंच जाएंगे। कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अगर इस तरीके से इंटरफेस नहीं मिलता है तो आप अगर मोबाइल पर यूज़ कर रहे हैं तो डेस्कटॉप साइट ओपन कर लें, वहां पर उसको टिक कर लीजिएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको ऑनलाइन मोड से एग्ज़ाम फॉर्म भरना है। तो सबसे टॉप में आपको देखने को मिलेगा एग्ज़ामिनेशन का ऑप्शन। इस एग्ज़ामिनेशन में दोस्तों एक और एग्ज़ामिनेशन का टैब होगा, यहाँ पे आपको मिलेगा ऑनलाइन एग्ज़ाम फॉर्म। यहाँ पे आपको क्लिक करना है, जिससे आप ऑनलाइन फॉर्म भरने का जो वेबसाइट है, जो पोर्टल है दोस्तों, वहाँ पे चले जाएंगे। कुछ इस तरीके से दोस्तों आप उसको क्लिक करेंगे, थोड़ा लोडिंग ले रहा है। आप अपने मोबाइल से या पीसी से इस फॉर्म को भर सकते हैं। देख सकते हैं ये जो पोर्टल है वो सिर्फ फॉर्म भरने का ही पोर्टल है, जहाँ पर इनरोलमेंट फॉर्म रेगुलर वालों के लिए और main exam form, semester exam form, private का फॉर्म भरने के लिए दोस्तों सबसे पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। नीचे आएंगे तो कुछ इस तरीके का तीन ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा, एनरोलमेंट रेगुलर और उसके नीचे है रजिस्ट्रेशन प्राइवेट। इस पर आपको क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से इंस्ट्रक्शन आपको दिखाई देंगे, जिसको आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं या तो क्लोज़ कर दीजिए। सबसे पहले आपको प्राइवेट वाले हैं तो आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों कुछ इस तरीके का इंटरफेस है और कुछ नोट लिखे हुए हैं। तो सबसे पहले आपको स्टूडेंट टाइप सिलेक्ट कर लेना है, प्राइवेट और नॉन कॉलेजेट। उसके बाद कॉलेज कोड नेम यानी कि आपको अपना कॉलेज सिलेक्ट कर लेना है, जिस कॉलेज से आप अपना परीक्षा फॉर्म भरना चाहते हैं। कोई भी कॉलेज आप सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद फिर एग्ज़ाम कोड यानी कि BA, BCom, BSc, MA, MCom, MSc जो भी आप डालना चाहते हैं दोस्तों, फर्स्ट ईयर वाले, सेकेंड ईयर वाले, वो अपना यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। जो भी है आप सिलेक्ट करने के बाद सेशन जो है वो 2022-23 होगा। उसके बाद यहाँ पर आप श्री, श्रीमती या कुमारी लगाते हैं वो लिख लेंगे। उसके बाद फिर स्टूडेंट नेम में आप अपना पूरा नाम लिखेंगे दोस्तों, जो भी आपका नाम है। स्टूडेंट नेम फिल करने के बाद आपको उसके बाद दोस्तों यहाँ पर फादर्स नेम का ऑप्शन है, वहाँ पे आपको अपना फादर्स नेम टाइप करना है, जो फुल फुल नेम आपका फादर्स नेम का है। उसके बाद फिर मदर्स नेम का फुल टाइप कर लेना है। जेंडर सिलेक्ट कर लेंगे, मेल फीमेल। उसके बाद फिर डेट ऑफ बर्थ है, आप अपना जो डेट ऑफ बर्थ है as per your marksheet वो अपना फिल कर लेंगे। यहाँ पर मैं रैंडमली एक डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट कर लेता हूँ। इस तरीके से आप अपना जो भी डेट ऑफ बर्थ है दोस्तों वो सिलेक्ट कर सकते हैं। और डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन जो आता है वो है कैटेगरी का। उसके पहले मीडियम का ऑप्शन है, जहाँ पर आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों ही ऑप्शन मिल जाएंगे। वो सिलेक्ट करने के बाद कैटेगरी में आप S C, S T, O B C, general जो है वो सिलेक्ट करेंगे। मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर फिल कर लेना है अपना। मोबाइल नंबर के बाद दोस्तों यहाँ पर ईमेल आईडी सिलेक्ट कर लेंगे। ईमेल आईडी आपको अपना डालना है। यहाँ पर आधार नंबर डालेंगे। उसके बाद आपको पूरा आधार नंबर डालने के बाद नेशनैलिटी पे टिक करना है। वहाँ पे आपको इंडियन लिखना है दोस्तों, नेशनैलिटी जो आपकी है। उसके बाद डोमिसाइल में आप जिस भी राज्य से बिलोंग करते हैं उसे उसमें अपना राज्य सिलेक्ट करके डाल देंगे दोस्तों। और उसके बाद फिर यहाँ पर एक ऑप्शन आता है माइनॉरिटी का। अगर आप माइनॉरिटी वाले हैं तो यस करेंगे और नहीं है तो नो करेंगे। यस करते हैं तो आपको बताना होगा आप, आप माइनॉरिटी में किस में आते हैं, मुस्लिम, सिख, ईसाई, ये सब माइनॉरिटी में आते हैं तो वो आपको डालना है। यहाँ पर हम नहीं हैं तो नो करेंगे। उसके बाद फिर फिजिकली हैंडीकैप्ड दोस्तों जो है वो यस करेंगे, जो नहीं है उसको नो करना है। इस तरीके से आप इस पर भर के ये जो लास्ट टिक बॉक्स है उस पर टिक करना है और सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। इससे आपके रजिस्टर मोबाइल पे ओटीपी आएगा, उसको यहाँ पर दोस्तों एंटर कर लेना है और वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करना है। उसके बाद रजिस्टर नाउ का ये जो टैब है वो ओपन हो जाएगा। इस पे आपको क्लिक करना है, जिससे आपका जो डेटा है वो पूरा रजिस्टर हो जाएगा। और पूरा रजिस्ट्रेशन होने के बाद दोस्तों आपको एक लॉगिन आईडी और पासवर्ड जनरेट हो जाएगा। लॉगिन आईडी आपको स्क्रीन पर देखने को मिल जाएगा, वैसे ही लॉगिन आईडी और पासवर्ड आपके मोबाइल पे भी चला जाएगा। मोबाइल नंबर जिस भी आपने दिया है उस मोबाइल नंबर पे आपका पासवर्ड आ जाएगा, उस पासवर्ड को यहाँ पे डाल देना है दोस्तों। और जो कैप्चा नीचे लिखा हुआ है उस कैप्चे को यहाँ पर सिक्योरिटी कोड वाले ऑप्शन पे लिख देना है। तो आपका जो आईडी और पासवर्ड है दोस्तों वो आप संभाल के रखेंगे और कहीं पे नोट कर लेंगे। फिर लॉगिन पर क्लिक करेंगे। लॉगिन पर क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस ओपन होगा। परीक्षा फॉर्म भरने से पहले आपको अपना पूरा डिटेल जो है यहाँ पे डालना होगा। पूरा फॉर्म जैसा भरना है दोस्तों उससे पहले आपको अपना प्रोफाइल क्रिएट करना है। तो सबसे पहले फ़ोटो एंड सिग्नेचर ऑप्शन है, फिर पर्सनल डिटेल, एग्जामिनेशन डिटेल, इस तरीके से कुछ स्टेप बाय स्टेप आपको आगे बढ़ना है। कुछ इंस्ट्रक्शन लिखे हुए हैं जिसे आप पढ़ सकते हैं। सबसे पहले आपको फ़ोटो और सिग्नेचर अपडेट करना है, तो उस पर आपको क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन होगा दोस्तों, जहां पर आपको पासपोर्ट साइज फ़ोटो का जो रेशो है वो दिखाई देगा और कितने केबी का आपको रखना है वो दिखाई देगा। चूज़ फाइल पर क्लिक करेंगे और आपका जो फोटो है वो सिलेक्ट करके अपलोड पे क्लिक कर लेना है।
उसके बाद देख सकते हैं फोटोग्राफ अपलोड सक्सेसफुली का मैसेज भी आ गया और फोटो भी अपलोड हो गए हैं। उसके बाद वैसे ही सिग्नेचर को भी आपको अपलोड करना है, 100 के बी के अंदर इसको अपलोड करना है दोस्तों। उसके लिए आपको अपलोड पर क्लिक करना होगा। जैसे ही अपलोड पर क्लिक करेंगे सिग्नेचर अपलोडेड सक्सेसफुली का मैसेज के साथ आपको सिग्नेचर भी शो करेगा दोस्तों। इस तरीके से आपका जो फोटोग्राफ है और जो सिग्नेचर है वो अपडेट हो गया। उसके बाद आप अपना पर्सनल डिटेल फिल करेंगे। श्री यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, जो आपने नाम लिखा था वो फुल नेम जो है उसको आपको अलग-अलग करना है, यानी कि फर्स्ट नेम और मिडिल नेम और लास्ट नेम, इसको यहाँ पर अलग करना है। जब फॉर्म भरा था आपने तो आपने एक साथ लिखा था, यहाँ पर आकर के उसको दोस्तों आपको पार्ट में डिवाइड करना है। जो आपका फर्स्ट नेम है उसको फर्स्ट रखना है, मिडिल नेम को मिडिल करना है और जो लास्ट नेम है दोस्तों उसको लास्ट नेम वाले कॉलम में फिल कर लेना है। ये आपको जब फॉर्म भरा था उस समय ये शो नहीं कर रहा था। जेंडर, कैटेगरी, ये सारा डिटेल आपने पहले ही भरा था, वो आपको शो होगा। अगर कुछ चेंजेस करना चाहते हैं तो यहाँ पर से चेंजेस कर सकते हैं। परमानेंट एड्रेस आप यहाँ पर अपना फिल कर लेंगे दोस्तों, जो भी आपका एड्रेस है एज़ पर your marksheet और आधार कार्ड के हिसाब से आपको अपना परमानेंट एड्रेस सिलेक्ट कर लेना है। पिन कोड डालेंगे, उसके बाद स्टेट सिलेक्ट कर लेंगे, जिस भी राज्य से आप हैं अपना राज्य का नाम जो है दोस्तों यहाँ पर से देख करके सिलेक्ट कर सकते हैं। सिटी आपको सिलेक्ट कर लेना है जिस भी सिटी से आप बिलोंग करते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अगर आपका परमानेंट एड्रेस और टेम्परेरी एड्रेस दोनों सेम है तो यहाँ पर ये जो टिक बॉक्स है उस पर क्लिक कर लेना है और अलग-अलग है तो आपको फिर से इसको नीचे वाले फॉर्म को भर लेना है। तो यहाँ पर देख सकते हैं डोमिसाइल जो है वो सिलेक्ट नहीं हुआ है तो वो हम अपने सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है आपको अपडेट का एक ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर अपडेट करने के बाद आपका जो डिटेल है वो अपडेट हो जाएगा। अब आता है एजुकेशन डिटेल की बारी दोस्तों। तो एजुकेशन डिटेल के लिए आपको जो है लेफ्ट साइड में दोस्तों सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। इसी में से एक ऑप्शन है दोस्तों जिसमें से आपको अपना एजुकेशन डिटेल जो है वो फिल करना है। और एजुकेशन डिटेल दोस्तों आपको पेमेंट करने से पहले जो है सब चीज़ देख लेना अच्छे से, क्योंकि उसके बाद चेंज नहीं होगा। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं एग्ज़ाम डॉक्यूमेंट अपलोड का एक ऑप्शन है। यहाँ पे आपको अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। जो फर्स्ट ईयर वाले हैं उनको 10वीं 12वीं ये अपलोड करना ज़रूरी है। यहाँ पर देख सकते हैं जो लिस्ट है 10वीं का है, फिर 12वीं वालों का है, उसके बाद फिर फर्स्ट ईयर यानी कि जो सेकंड ईयर में है उनको फर्स्ट ईयर का मार्कशीट अपलोड करना है। जो सेकंड ईयर पढ़ के पास हो गए यानी कि थर्ड ईयर में है उसको फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर दोनों ही अपलोड करना है। और जो पीजी के लिए अप्लाई कर रहे हैं उनको 10वीं 12वीं first year second year final year तीनों ही मार्कशीट जो है अपलोड करना ज़रूरी है दोस्तों। और साथ ही साथ माइग्रेशन सर्टिफिकेट, डोमिसाइल सर्टिफिकेट और कास्ट सर्टिफिकेट, ये सारा चीज़ भी जो है आपको यहाँ पे अपलोड करना होगा। तो सारा चीज़ आप जो है जेपीजी में या पीडीएफ में सेव करके पहले से ही रख लेंगे। कास्ट सर्टिफिकेट जो है दोस्तों वो एससी, एसटी और ओबीसी।
केवल इन्हीं कैटेगरी की लगेगी। जनरल वालों के लिए कास्ट सर्टिफिकेट ज़रूरी नहीं है। तो सबसे पहले आपको जो है दसवीं का मार्कशीट अपलोड करना है। यहाँ पर से आपको चूज़ फाइल पर क्लिक करके आपका जो दसवीं का मार्कशीट होगा उसको सिलेक्ट करके दोस्तों अपलोड बटन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही आपका जो दसवीं का मार्कशीट है वो अपलोड हो जाएगा। देख सकते हैं document has been uploaded successfully. कुछ इस तरीके से आपको दसवीं का मार्कशीट जो है अपलोड करना है और ये ध्यान रखेंगे कि ढाई सौ के बी से ज़्यादा ना हो और जो फॉर्मेट है दोस्तों वो केवल जे पी जी, जे पी ई जी और पी डी एफ फॉर्मेट में होना चाहिए। ऐसे ही करके दोस्तों आपको दसवीं का मार्कशीट यहाँ पर देख सकते हैं अपलोड हो गया है। व्यू पर क्लिक करके आप उसको चेक कर सकते हैं सही डॉक्यूमेंट अपलोड हुआ है या नहीं हुआ है। अगर गलत हुआ है तो आप डिलीट वाले ऑप्शन पर क्लिक करके उसको डिलीट कर सकते हैं। इसी तरीके से आपको बारहवीं का मार्कशीट भी अपलोड करना है। चूज फाइल पर क्लिक करके दोस्तों आपको अपना मार्कशीट अपलोड कर देना है। इसी तरीके से आपको अपना जितना भी मार्कशीट है और साथ ही साथ माइग्रेशन सर्टिफिकेट, कास्ट सर्टिफिकेट और डोमिसाइल सर्टिफिकेट, इन सारे सर्टिफिकेट को दोस्तों जमा कर लेना है। फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और फाइनल ईयर वाले अपने पिछले मार्कशीट को भी अपलोड करेंगे। यहाँ पर ध्यान रहेगा सेकेंड ईयर वाले फर्स्ट ईयर का मार्कशीट भी अपलोड करेंगे, फाइनल ईयर वाले फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर दोनों ही मार्कशीट को अपलोड करेंगे। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर मैंने सारे डॉक्यूमेंट जो है वो अपलोड कर दिए हैं। देख सकते हैं दसवीं बारहवीं माइग्रेशन सर्टिफिकेट यहाँ पर आपको ओरिजिनल जमा करना है, डोमिसाइल और कास्ट सर्टिफिकेट सारा यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों सबमिट हो चुका है। इसके बाद दोस्तों आपको अटैच डॉक्यूमेंट का एक ऑप्शन मिलता है, वहाँ पे आपको क्लिक करना है। इसमें आपको दोस्तों जो जो डॉक्यूमेंट आपने अटैच किया है उसको यहाँ पर टिक करके सेव डिटेल करके क्लिक करना है। तो आपने जो फोटोकॉपी ऑफ मार्कशीट ये जमा कर दिया उस पर टिक कर दीजिए, डोमिसाइल सर्टिफिकेट कर दिया उस पर टिक कर देंगे, कास्ट सर्टिफिकेट किया तो टिक कर देंगे, माइग्रेशन सर्टिफिकेट आपने अपलोड किया तो उस पर भी टिक कर देंगे। तो जो जो डॉक्यूमेंट इन लिस्ट में आपने अपलोड किया है उन डॉक्यूमेंट के लिस्ट को आपको टिक कर लेना है। और टिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर जो सेव डिटेल का ऑप्शन दिख रहा है आपको ब्लू कलर में, उस पर आपको टिक कर लेना है। तो देख सकते हैं यहाँ पर गैप सर्टिफिकेट, अगर कोई स्टूडेंट गैप है तो गैप सर्टिफिकेट भरेगा। उसके अलावा और भी कोई डॉक्यूमेंट अपलोड करते हैं तो वो सारा डिटेल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इस पर टिक करके सेव डिटेल पर आपको क्लिक कर लेना है। सेव डिटेल बटन पर दबाते ही दोस्तों आपको डॉक्यूमेंट जो है वो सक्सेसफुली अपलोड हो जाएगा। अब इसके बाद आता है दोस्तों आपका जो है प्रीवियस एग्जामिनेशन, यानी कि पिछले साल जो आपने परीक्षा भरा है, जो एग्ज़ाम दिलाए हैं उसका डिटेल। जैसे कि यहाँ पे दसवीं का मार्कशीट है तो दसवीं का डिटेल आपको फिल करना है। यूनिवर्सिटी बोर्ड या रोल नंबर यहाँ पे आपको डालना है। जो सीजी बोर्ड वाले हैं वो सी जी बी एस ई डाल देंगे, जो इंग्लिश मीडियम से हैं यानी कि सेंट्रल वाले हैं वो सी बी एस ई डालेंगे, या फिर दोस्तों यहाँ पर आप अपना सीधा सीधा रोल नंबर भी फिल कर सकते हैं। इस तरीके से आपको कोई भी जो है तीनों में से एक ऑप्शन डालना है, यानी कि यूनिवर्सिटी का नाम, ये बोर्ड का नाम या फिर रोल नंबर यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद ईयर में देख सकते हैं दोस्तों, ईयर में आपको जिस भी ईयर में आपने पास किया है उस ईयर को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों मैक्सिमम मार्क्स आपको यहाँ पे डाल देना है, मैक्सिमम कितने नंबर्स के जो एग्ज़ाम थे वो, और ऑब्टेन मार्क्स यानी कि आपको जितने नंबर मिले वो, तो परसेंटेज ऑटोमेटिक जो है यहाँ पे कैलकुलेट हो जाएगा। उसी प्रकार से दोस्तों आपको बारहवीं का भी डिटेल यहाँ पे डाल देना है, आपका बोर्ड नेम या रोल नंबर यहाँ पर फिल करेंगे। उसके बाद आपने किस ईयर में पास किया है वो सिलेक्ट कर लेंगे दोस्तों, यहाँ पर जो भी आपका ईयर होगा। उसके बाद फिर से मैक्सिमम मार्क्स और फिर ऑब्टेन मार्क्स, ये डालते ही आपका जो परसेंटेज है वो आ जाएगा। ग्रेजुएशन का डिटेल आपको डालने की ज़रूरत नहीं है अगर आप फर्स्ट ईयर वाले हैं। अगर आप पीजी में अप्लाई कर रहे हैं तो आपको ग्रेजुएशन का डिटेल डालना ज़रूरी है। उसके बाद सेव डिटेल पर आपको क्लिक करना है। सेव डिटेल पर क्लिक करते ही आपका जो प्रीवियस एजुकेशन डिटेल है वो सक्सेसफुली ऐड हो जाएगा। इस तरीके से आपने सारा डिटेल अपना डाल दिया है। आपका जो प्रोफाइल है दोस्तों वो कम्प्लीटली तैयार हो गया है। अब आपको इसको देखना है तो व्यू फुल डिटेल पर आपको क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से दोस्तों आपका जो डिटेल है पूरा प्रोफाइल जो है आपको देखने को मिल जाएगा। आपने किस कॉलेज के लिए अप्लाई किया है, कौन सा एग्जामिनेशन के लिए अप्लाई किया है, आपका मेल आईडी, सारा चीज़ यहाँ पर से आप उसको चेक कर सकते हैं। जो भी आपने प्रीवियस एजुकेशन डिटेल डाला था वो सारा चीज़ आपको देखने को मिलेगा। अगर इसमें कुछ चेंजेस करना चाहते हैं तो वापस से आपको वहीं पे जा कर के चेंज कर सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर आपका जो प्रोफाइल है वो क्रिएट हो चुका है। इसी तरीके से जो सेकेंड ईयर और फाइनल ईयर वाले होंगे उनका ऑलरेडी क्रिएटेड होगा। अब यहाँ पे आपको सिलेक्ट सब्जेक्ट पे क्लिक करना है। सिलेक्ट सब्जेक्ट पर क्लिक करते ही दोस्तों आपको जो बी ए पार्ट वन जैसे हमने फिल किया है तो उसका डिटेल आपको शो होगा और यहाँ पर सिलेक्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। कुछ इस तरीके से आपको सब्जेक्ट चूज़ करने का ऑप्शन आ जाएगा जिसमें हिंदी, इंग्लिश और पर्यावरण जो है वो कंपलसरी है। उसके बाद फिर ग्रुप ए, ग्रुप बी, इस तरीके से एफ तक ग्रुप बने हुए हैं। इन ग्रुपों में से दोस्तों आपको केवल तीन ग्रुप में से एक एक सब्जेक्ट चूज़ करना है और आप एक ग्रुप से केवल एक ही सब्जेक्ट को चूज़ कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पर लिखा हुआ है और select three subject from group A to group F, यानी कि केवल तीन सब्जेक्ट आपको चूज़ करने हैं ग्रुप ए से लेकर ग्रुप एफ तक, और हर एक ग्रुप से आप केवल एक ही सब्जेक्ट को चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद फिर दोस्तों आपको चूज़ करने के बाद नीचे एक ऑप्शन मिलेगा सेव मेन सब्जेक्ट, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करते ही आपका जो डेटा है दोस्तों वो सेव हो जाएगा और अगर किसी कॉलेज में वो सब्जेक्ट नहीं है तो कुछ इस तरीके का मैसेज शो करेगा। तो आपको जो है अपना सब्जेक्ट चेंज कर लेना है, यानी कि उस कॉलेज में नहीं है तो या आप कॉलेज भी चेंज कर सकते हैं या फिर आप अपना सब्जेक्ट जो है चेंज कर सकते हैं। उसके बाद सेव करेंगे तो कुछ इस तरीके से सब्जेक्ट अपडेटेड सक्सेसफुली का आपको मैसेज शो करेगा। ये सारा चीज़ होने के बाद दोस्तों अब आपको अप्लाई करना है अपने एग्जाम फॉर्म के लिए। ये सारा डेटा था आपका प्रोफाइल। अब यहाँ पे अप्लाई पर क्लिक करेंगे। अप्लाई now पर क्लिक करते ही दोस्तों आपको पूरा डेटा आपको देखने को मिल जाएगा और नीचे जो है प्रोसीड टू पेमेंट कुछ इस तरीके का ऑप्शन आएगा, इस पर आपको क्लिक करना है और क्लिक करते ही दोस्तों आप जो है पेमेंट वाले इंटरफेस में आ जाएंगे। उससे पहले आपको यहाँ पर एग्जामिनेशन फ़ीस का डिटेल दिखाई देगा। ये जो ट्रांजेक्शन नंबर देख रहे हैं दोस्तों वो आपको नोट कर लेना है। एग्जामिनेशन फ़ीस कितना है, टोटल फीस आपको कितना देना पड़ रहा है, वो सारा डिटेल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। ये ट्रांजैक्शन आईडी जो लिखा है वो आपको अपने नोट कर लेना है पेमेंट करने से पहले। अगर पेमेंट फेल होता है तो भी आपको ये काम आएगा। फिर मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे तो जो पेमेंट का इंटरफेस है दोस्तों कुछ इस तरीके का आपको ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर पे विथ जो लिखा है वो ड्रॉप डाउन ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर H D F C bank credit card, debit card, other bank credit card, debit card, net banking सारा ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अगर H D F C bank का है तो उस पर क्लिक करेंगे, अगर उसके अलावा किसी और बैंक का डेबिट कार्ड यूज़ कर रहे हैं तो अदर बैंक डेबिट कार्ड पर क्लिक करेंगे, जहां पर आपको अपना card number, expiry date, C V V और नेम ऑन कार्ड यानी कि जिस नाम से कार्ड है वो डालना है और नीचे I am not robot पर टिक कर देना है। उसके बाद पेमेंट का ऑप्शन ओपन हो जाएगा, प्रोसेस का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। इसके अलावा दोस्तों एक और अच्छा ऑप्शन है यूपीआई का। आज के डेट में दोस्तों फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम, ये यूपीआई के जितने भी ऐप्स हैं वो सारे लोग चलाते हैं। तो ये जो है आसान तरीका है अपने मोबाइल से ही पे करने का। तो फ़ोनपे के जैसे सिलेक्ट कर लिया है, यहाँ पर आपको जो है अपना फ़ोनपे का यूपीआई आईडी डालना होगा। जनरली फ़ोनपे का जो यूपीआई आईडी होता है वो मोबाइल नंबर ही होता है। अगर आपको यूपीआई आईडी नहीं पता है तो आप अपने फ़ोनपे में जा कर के दोस्तों उस यूपीआई आईडी को देख सकते हैं जो कि प्रोफाइल में मिलता है। और उसके बाद प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो आपका जो पेमेंट है वो सक्सेसफुली हो जाएगा और उसके बाद आप अपना प्रिंट जो है निकाल सकते हैं परीक्षा फॉर्म का। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपना परीक्षा फॉर्म बिना किसी गलती के भर सकते हैं।